नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से हम बात करें साहो के बारे में प्रभास के बारे में not only actresses even directors had crush on प्रभास आज इस पर हम discussion करने वाले हैं जिसके आप जानते है रिवल स्टार प्रभास जो है वो एक ऐसे celebrity है जिनका जो डंका है वो टॉलिवूड से लेकर बॉलिवूड क्या पूरे इंटरनाशनल लेवल पर बचता हो नजर आता है उनके बहुत सारे ऐसे दिवाने हैं जो उनसे शादी करना चाहते हैं कोई चाहता है उनसे अपनी दिल की बात कहना तो मैं आपको बता दू कि प्रभास जो है बहुत सारे female fan following है उनकी बहुत सारी जिसकी शायद गिंती नहीं है और इसमें कोई भी surprising वाली बात नहीं है कि जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं और भी celebrities इस कतार में जुड़ते जा रहे हैं और वो एक director है director का नाम है नंदनी रिड़ी और during the film promotion of a baby जो नंदनी रिड़ी है उन्होंने अपनी दिल की बात कही है और उन्होंने ये कहा है कि मेरा प्रभास के उपर एक बहुत ही जादा भारी crush है यानि कि मैं उनकी दिवानी हो और मिर में हिम्मत नहीं है कि मैं अपनी दिल मिलेगी तो शायद कभी वो दिन भी आएगा जब मैं अपनी दिल की बात उनके सामने रखूंगी तो जैसे कि आप जानते हैं बीवी नंदनी रेड़ी जो है वो डिरेक्टर है ओ बेवी की और जो फिल्म है फिल्म में आपको एक fantasy comedy की दिखेगी जो की south korean movie पर पूरी तरी वाले हैं और लक्षमी नज़राने वाली है लीड रोल्स में यह movie जो होगी पांच जुलाई 2019 को रिलीज होगी तो जैसे कि आपने देखा यहाँ पर actresses ही नहीं यहाँ पर directors भी कुछ ऐसी है जो दिवारी है प्रबास की प्रबास कुछ है है ऐसे जिसका देखकर हर कोई ज खूमोंयल